नमस्कार दोस्तों, HAPPY STUDY ZONE में आपका स्वागत है और आज हम देखने वाले हैं संविधान की प्रस्तावना से संबंधित महत्वपूर्ण एमसीक्यूज। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज का सेशन। आज का पहला क्वेश्चन है, हम भारत के लोग we the people of India शब्दों का प्रयोग भारतीय संविधान में कहाँ से लिया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संविधान की प्रस्तावना से लिया गया है। अगर हम ऑप्शन नंबर ए की बात करते हैं, नीति निर्देशक सिद्धांत की, तो इसका जिक्र संविधान के भाग चार में है और ये किस देश से लिया गया है? तो आयरलैंड से लिया गया है। ठीक है, अगर अनुच्छेद की बात की जाए तो 36 से इक्यावन अनुच्छेद में नीति निर्देशक सिद्धांत यानी कि डीपीएसपी का जिक्र है। अगर ऑप्शन नंबर दो की बात की जाए फंडामेंटल राइट की, मौलिक अधिकार की, तो ये यूएसए से लिया गया है। और अनुच्छेद की बात की जाए तो 12 से 35 इसका अनुच्छेद है। भारतीय संविधान के भाग तीन में इसका जिक्र है, भाग तीन में। अगर हम नागरिकता की बात करते हैं तो इसका जिक्र भाग दो में है और अनुच्छेद की बात की जाए तो पाँच से ग्यारह अनुच्छेद में इसका जिक्र है। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, सो संविधान की प्रस्तावना is the correct answer. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू, भारतीय गणतंत्र की 26 जनवरी 1950 को सही संवैधानिक वस्तु स्थिति क्या थी जब संविधान लागू किया गया था? करेक्ट आंसर हो जाएगा guys option number C. Option number C इसका सही आंसर हो जाएगा, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य। So option number C is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में भारत को किस रूप में घोषित किया गया है? करेक्ट आंसर हो जाएगा guys option number C. Option number C इसका सही आंसर है, एक सार्वभौम समाजवादी धर्मनिरपेक्ष प्रजातांत्रिक गणतंत्र। So option number C is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की, निम्नलिखित में से किसने भारतीय संविधान की प्रस्तावना को हमारे संप्रभु प्रजातांत्रिक गणतंत्र की जन्म कुंडली कहा है? फोर का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इसका सही आंसर हो जाएगा K M Munshi. So option number D is correct one. चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की, भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो कि आर्टिकल 32 है, अनुच्छेद 32 है। और किसने कहा था? तो भीमराव अंबेडकर ने कहा था। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान के उद्देश्यों को प्रतिबिंबित करता है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी संविधान की प्रस्तावना। So option number B is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की, भारत की संप्रभुता, एकता और अखंडता को अक्षुण्ण बनाए रखने के लिए तथा उसकी रक्षा का प्रावधान कहाँ किया गया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, प्रस्तावना में किया गया है। So option number A is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की, संविधान को एक पवित्र दस्तावेज किसने कहा है? एट का सही आंसर है ऑप्शन नंबर ए, भीमराव अंबेडकर ने कहा है। So option number A is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन की, भारतीय संविधान का प्राधिकार स्रोत कौन सा है? तो नौ का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भारत के लोग, we the people of India. So option number B इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की, संविधान के अंतर्गत भारतीय लोकतंत्र के आदर्शों को हम कहाँ देख सकते हैं? दस का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, प्रस्तावना में। सो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन की। संविधान की प्रस्तावना सभी नागरिकों को निम्न में से कौन सा एक को उपबंध कराने के लिए वायदा नहीं करती है? इलेवन का करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पूजा की समानता। पूजा की समानता की वायदा नहीं करती है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व की। भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? करेक्ट आंसर हो जाएगा option number D. Option number D इसका बिल्कुल सही आंसर है। सार्वभौम सत्ता संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष लोकतंत्रात्मक गणतंत्र। सो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन की। प्रस्तावना का वह प्रावधान जो सभी वयस्क नागरिकों को मतदान का अधिकार प्रदान करता है। तो थर्टीन का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा, गणतंत्र। So option number D is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन की। भारत एक गणतंत्र है, इसका क्या अर्थ है? फोर्टीन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि भारत में वंशानुगत शासन नहीं है। सो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की। संविधान के निम्नलिखित में से किस रूप में ऐकिक और परिसंघीय दोनों प्रकार के संविधान की विशेषताएं अंतर्विष्ट होती हैं? फिफ्टीन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अर्धसंघात्मक। So option number C is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के। भारत के संविधान की उद्देशिका में कितने प्रकार के न्याय की व्यवस्था की गई है? तो सिक्सटीन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, तीन प्रकार की न्याय की व्यवस्था की गई है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सेवनटीन की। संविधान की प्रस्तावना के बारे में कौन सा कथन सही है? इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, समाजवादी धर्मनिरपेक्ष शब्द वर्ष उन्नीस सौ छिहत्तर में लागू संविधान के अंग नहीं थे। ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, so option number A is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन की। निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द उन्नीस सौ पचहत्तर में भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं था? एटीन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अखंडता। सो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइनटीन की। निम्नलिखित विवादों में किसमें सर्वोच्च न्यायालय ने प्रस्तावना को भारतीय संविधान की मौलिक संरचना का भाग स्वीकार किया? नाइनटीन का सही आंसर हो जाएगा option number D, Kesavananda Bharati विवाद। सो ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी की। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में जिन आदर्शों एवं उद्देश्यों की रूपरेखा दी गई है उनकी आगे व्याख्या की गई है। क्या व्याख्या की गई है? तो ट्वेंटी का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि मूल अधिकार राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत एवं मूल कर्तव्यों में। सो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। संविधान की प्रस्तावना में वर्णित समाजवादी शब्द से क्या अभिप्राय है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा option number C. Option number C इसका सही आंसर हो जाएगा। न केवल उत्पादन व वितरण के सभी साधनों का राष्ट्रीयकरण करना वरन गरीब और अमीर के मध्य दूरी कम करना। सो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की।
भारत के संविधान के उद्देश्यों में से एक के रूप में आर्थिक न्याय का किसमें उपबंध किया गया है? तो 22 का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, उद्देशिका और राज्य के नीति निर्देशक तत्व में। सो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 23, संवैधानिक व्याख्या में उद्देशिका उपयोगी है क्योंकि? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यह संविधान निर्माताओं के वास्तविक लक्ष्य और दर्शन को सम्मिलित करती है। सो ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की। भारत के संविधान के निर्माताओं का मत निम्नलिखित में से किसमें प्रतिबिंबित होता है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, उद्देशिका में प्रतिबिंबित होता है। So option number A is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को अंगीकृत भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित नहीं थे। करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, दो तीन, यानी कि समाजवादी, पंथनिरपेक्ष और अखंडता सम्मिलित नहीं थे। करेक्ट आंसर हो जाएगा one two three. So option number A इसका सही आंसर है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला ऑप्शन की बात करें तो भारत का संविधान अपने मूल ढांचे को संघवाद, पंथनिरपेक्षता, मूल अधिकारों तथा लोकतंत्र के रूप में परिभाषित करता है, ये गलत है। ऑप्शन नंबर दो की बात करते हैं तो भारत का संविधान नागरिकों की स्वतंत्रता और उन आदर्शों जिन पर संविधान आधारित है कि सुरक्षा हेतु न्यायिक पुनर्विलोकन की व्यवस्था करता है, तो ये बिल्कुल सही है। तो केवल दो सही है, तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दो इसका सही आंसर है। Option number B is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन की। संविधान की उद्देशिका के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए तथा दिए गए कोड की सहायता से बताइए कि इनमें से कौन सा सही है। अगर हम ऑप्शन नंबर वन की बात करते हैं तो पंडित नेहरू द्वारा प्रस्तुत ऑब्जेक्टिव प्रस्ताव अंततोगत्वा उद्देशिका बना, ये बिल्कुल सही है। अगर ऑप्शन नंबर दो की बात करते हैं तो इसकी प्रकृति न्याय योग्य नहीं है, ये भी बिल्कुल सही है। इसका संशोधन नहीं किया जा सकता है, ये गलत है। अगर हम ऑप्शन फोर की बात करते हैं तो संविधान के विशिष्ट प्रावधानों को यह रद्द नहीं कर सकता है, ये भी बिल्कुल सही है, यानी कि एक सही है, दो सही है और चार सही है। ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन कौन सा सही हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर हो जाएगा, एक, दो और चार सही है। चलिए नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट की। नीचे दिए गए दो कथन जिनमें एक कथन ए तथा दूसरे को कारण आर कहा जाता है। कथन ए की बात करें तो भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष और लोकतंत्रात्मक गणराज्य है। अगर हम कारण की बात करें तो इसे बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर द्वारा संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य के स्थान पर प्रतिस्थापित किया गया था। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि ए तथा आर दोनों सही है परंतु आर ए की सही व्याख्या नहीं करता है। सो ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल सही आंसर है। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन की। भारतीय संविधान की उद्देशिका में संशोधन किया गया था, तो ट्वेंटी नाइन का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। सो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी की।
भारत के संविधान के उद्देशिका में समाजवादी शब्द निम्नलिखित में से किस एक संशोधन अधिनियम के माध्यम से अंतर्विष्ट किया गया था? तो थर्टी का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में पंथ निरपेक्ष शब्द कब जोड़ा गया था? तो इकतीस का सही आंसर है ऑप्शन नंबर बी, बयालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर के द्वारा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी टू, संसद द्वारा संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के अधीन उद्देशिका में भी संशोधन किया जा सकता है, किस वाद में कहा गया था? तो थर्टी टू का सही आंसर हो जाएगा option number C, Kesavananda Bharati वाद में। सो ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, उच्चतम न्यायालय ने किस वाद में कहा कि उद्देशिका संविधान का अंग नहीं है? करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि बेरूबारी वाद में। सो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, निम्नलिखित में से किस वाद में उच्चतम न्यायालय ने धारणा प्रस्तुत की कि उद्देशिका संविधान का भाग है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बॉम्बे बनाम union of India. So option number C is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, भारत के संविधान की उद्देशिका है। तो थर्टी फाइव का सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा, यानी कि संविधान का भाग है किंतु उसके अन्य भागों से स्वतंत्र होकर उसका कोई विधिक प्रभाव नहीं है। सो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स की, भारतीय संविधान की मुख्य प्रस्तावना है। तो थर्टी सिक्स का सही आंसर हो जाएगा option number B. Option number B इसका सही आंसर है विचार, विश्वास, धर्म और अभिव्यक्ति। So option number B is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन की, निम्नलिखित में से कौन भारत को एक धर्मनिरपेक्ष राज्य बताता है? तो थर्टी सेवन का सही आंसर हो जाएगा संविधान की प्रस्तावना। सो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी एट की, निम्नलिखित उद्देश्यों में से कौन सा एक भारत के संविधान की उद्देशिका में सन्निविष्ट नहीं है? तो थर्टी एट का सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आर्थिक स्वतंत्रता। So option number B is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन की, संविधान सभा द्वारा अंगीकृत ऐतिहासिक उद्देश्यों के कथन के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? तो अगर हम ऑप्शन नंबर वन की बात करते हैं तो उद्देश्यों के कथन ने अपने सभी उत्तरवर्ती चरणों से संविधान के रूप निर्माण को अनुप्रमाणित किया है, ये बिल्कुल सही है। अगर ऑप्शन दो की बात करते हैं तो यह केवल एक प्रस्ताव ही नहीं था बल्कि एक घोषणा, एक दृढ़ संकल्प और एक प्रतिज्ञा थी, ये भी बिल्कुल सही है। अगर ऑप्शन थ्री की बात करते हैं तो इसने हमारे संविधान को अंतर्निहित दर्शन प्रदान किया है, तो ये भी बिल्कुल सही है। तो करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी इसका सही आंसर हो जाएगा, एक, दो और तीन सही है। So option number C is correct one. Next बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टी की, उन्नीस सौ छत्तीस में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा के गठन की मांग किस अधिवेशन में रखी गई थी?
तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, फैजपुर में रखी गई थी। So option number C is correct one. इस तरीके से टोटल 40 क्वेश्चन हमने कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको सेशन पसंद आया तो प्लीज़ लाइक कीजिए, चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि आपको न्यू वीडियोज़ का नोटिफिकेशन सही समय पर मिलता रहे। Thank you so much. जय हिंद।